सुप्रभात बच्चों, यह पाठ Ling Badlo कक्षा तीसरी विषय हिंदी व्याकरण से लिया गया है। इस कार्य का लिखित सार आपको 29 सितंबर 2021 को भेजा जाएगा। यह आवाज़ सुमन शर्मा की है। बच्चों, आज हम Ling Badlo के विषय में पढ़ेंगे। आपने पहले भी Ling Badlo के विषय में पढ़ा था। आज हम कुछ अन्य Ling Badlo शब्द पढ़ेंगे। Ling Badlo को अंग्रेजी में चेंज the gender कहा जाता है। आइए कुछ उदाहरणों द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। जैसे नाना नानी घूमने जा रहे हैं। फिर है भाई बहन टेलीविज़न देख रहे हैं। अगला है शेर शेरनी जंगल में घूम रहे हैं। बच्चों, ऊपर लिखे वाक्यों में आए रंगीन शब्द नाना, भाई और शेर पुरुष जाति का और नानी, बहन, शेरनी शब्द स्त्री जाति का बोध करवा रहे हैं। अर्थात शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष जाति या स्त्री जाति के होने का बोध हो उसे लिंग कहते हैं। आइए अब हम लिंग के प्रकार यानी कि भेदों के बारे में पढ़ते हैं। बच्चों, जैसा कि आपको पता ही है कि लिंग के दो प्रकार होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। आइए सबसे पहले पुल्लिंग के बारे में जानें। पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे मोर, घोड़ा, हाथी आदि।
फिर है स्त्रीलिंग। स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे मोरनी, घोड़ी, हथिनी आदि। तो बच्चों, चलिए अब पाँच मिनट की ब्रेक लेते हैं। ब्रेक लेने से पहले मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछने जा रही हूँ, जिनके उत्तर आप ब्रेक के दौरान अपनी हिंदी व्याकरण की नोटबुक में लिखोगे। प्रश्न एक है, लिंग कितने प्रकार के होते हैं? प्रश्न दो, पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? प्रश्न तीन, स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? ठीक है बच्चों, अब ब्रेक का समय समाप्त हुआ। आइए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ऊपर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर बता देती हूँ। लिंग दो प्रकार के होते हैं। ये था प्रश्न नंबर एक का उत्तर। दो प्रकार के कौन कौन से लिंग हैं? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। अगले प्रश्न का उत्तर है पुल्लिंग। प्रश्न तीन का उत्तर है स्त्रीलिंग। आइए अब कुछ अन्य लिंग शब्द पढ़ते हैं। इन शब्दों को आप अपनी हिंदी व्याकरण की नोटबुक में लिखोगे। तो एक तरफ है पुल्लिंग, दूसरी तरफ है स्त्रीलिंग शब्द। पहला है छात्र, स्त्रीलिंग छात्रा। दूसरा है वर, स्त्रीलिंग हुआ इसका वधु। फिर है शिष्य, इसका स्त्रीलिंग शब्द शिष्या। फिर राजकुमार, स्त्रीलिंग शब्द राजकुमारी। अगला है शिक्षक, इसका स्त्रीलिंग शब्द शिक्षिका। बैल, बैल का गाय। फिर ऊंट, ऊंटनी। कवि, कवयित्री। सेठ, सेठानी। गुड्डा, गुड़िया। बकरा, बकरी। बूढ़ा, बुढ़िया। ये थे कुछ लिंग शब्द। आप सभी इन लिंग शब्दों को अपनी नोटबुक में लिखेंगे। तो आज का पाठ मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।